मंत्री जी 130 से 140 एरपोर्ट है सिर्फ आपके पास और 330 मिलियन अमिर्का के पास जनसंख्या है 5400 बहत्तर एरपोर्ट और हमारे बराबर में ही चेना की जनसंख्या है जहां पर 500 से उपर एरपोर्ट है दूसरी तरफ हमारी एकनोमी 80 करोर लोगों को आप 5 किलो अनाज देते हैं और लगबग 95 परतिसर लोग के पास लैप्टॉप कम्प्यूटर नहीं है टू भैकिल नहीं है और बिलोब परटी लें 92 परतिसर लोग है आप जहाज को आम आदमी और विभिन जगों पर ले जाना चाते हैं लेकिन 41 परतिसर आपका ही रिपोर्ट है 41 परतिसर किराये में विर्धी होती है एक आप उपरी सीमा को तै क्यों नहीं करते हैं आप निचले सीमा को क्यों तै करते हैं पहले तो मैं मानिय मंत्री जी 130-140 एरपोर्ट मानिय मंत्री मोज है मंत्री जी 130-140 एरपोर्ट है और तीन सो टीस मिलियन अमिर्का के पास जनसंख्या है पांच हजार चार सो बहत्तर एरपोर्ट है और हमारे बराबर में ही चैना की जनसंख्या है जहाँ पर पांच सो से उपर एरपोर्ट है दोसरी तरप हमारी एकनोमी असी करोर लोगों को आप पांच किलो अनाज देते हैं और लगबग 95 परतिस्द लोग के पास लैपटॉप कम्प्यूटर नहीं है टू वैकिल नहीं है और बिलोव पोवर्टी लें 92 परतिस्द लोग है आप जहाज को आम आदमी और विभिन जगों पर ले जाना चाहते हैं लेकिन 41 परतिसद आपका ही रिपोर्ट है 41 परतिसद किराये में विर्धी होती है एक आप उपरी सीमा को तै क्यों नहीं करते हैं आप निचले सीमा को क्यों तै करते हैं सलैब निर्धारत आप क्यों नहीं करते हैं आप इस पर ज़्यादे आवस्टेक देखिए नीजी एरलाइंस पूरी हाथी हो चुकी है वो सभापती मौदे उसको लगता है कि हम पर कोई अंकूस नहीं है मैं जो चाहूँगा जब चाहूँगा जिस हाल में चाहूँगा जिस परस्तिती में चाहूँगा मैं करूँगा क्योंकि वो सभी बड़े कॉर्परेट बड़े बड़े लोगों से मुलाकात उसकी होती है उनको लगता है कि हम पर कभी भी कोई अंकूस नहीं होगा इसलिए मैं मेरा बहुत ही किलियर है इसमें कि जैसे मेरा दो तीन आगला इसमेहा है कि आप टिकट को देखिए हर चार-पांच मिनट के बाद जैसे कोई पर्व आता है मेरे यहां मेरे यहां जितने पर्व है या मजदूर हमारे हां से तीन करोर मजदूर बाहर सबा दो करोर बाहर काम करने जाते है जब साधी का महल होता है तो 33,000, 30,000, 18,000, 20,000, 22,000 की टिकट बिखती है जब कोई पर्व होता है दुरगा पुजा हो छट हो या कालिका हो जिसीच का रमनमी हो तब आप देखिएगा तो आपको मिलेगा भाड़ा बर गया जब हम कहीं बाहर प्रियक्टन के लिए जाना चाहेंगे या इनी कि यहां भी सेका पट्नम या गोआ या किसी भी प्रियक्टन के स्थर पर हम जाना चाहेंगे तो 30,000 से कभी भी कम की टिकट नहीं मिलेगी आप हमको एक बात बताईए ये कोई कारण क्यों नहीं बताता कि चार बज़े चार मिनट के पहले टिकट का ये किम्मत था और ठीक पाथ मिनट के बाद टिकट 30,000 ये आकिर टिकट के कारण क्या होगे एक तो आपको ये बताना चाहिए कि आप कारण बताईए कि टिकट का फेर क्यों बढ़ गया पांच मिनट के अंदर ये भूचने बाला कोई नहीं है आप नहीं पूच सकते हैं दूसरी चीज जब हम जाते हैं एरपोर्ट तो समान में पांच किलो समान जाद हो गया या चार किलो या तीन किलो तो आप जबरदस्ती आप मनमानी कितना टिकट कार देते हैं कि इतना आपको दे दे ना एरे भाई आप बैग को लोटा दीजिए आपका य LT ले जाने को तयार निया तो पैसा ले करके आप उत्ता ही वजन लेते हैं तो फिर पैसा क्यों लेते हैं, तो तिसने चौती चीज़, जब हम एरपोर्ट जाते हैं, जी मारवाय हो या जिसका भी होती, एक सो साट रुपिये का समुसा, खाना इतना महगा है, कि मिडिल किलास जो काम करके बाहर से विदेशों से आते हैं, और वो घर जाना चाहते हैं, किसी भी घटना के कारण, नहीं जा पाता है, चौती चीज़, जब कोई कैंसर, ब्रेन ट्यूमर, हार्ट, लिवर का इलाज है, जो बिलो अपवर्टी लेन है, सर, जो संकर्मन बिमारी से परिसान है, क्या उसके लिए कोई ऐसी बेवस्ता, आप करेंगे, कि 4,000 या 5,000 एक फिक्सेशन कर दीजिए, कितना में वो जाएगा, चौती चीज़, जो बच्चे, बिलो अपवर्टी लेन है, जो बाहर एक्जाम देने के लिए जाता है, जिसक बाहने की स्थिती होगी, इसलिए अंति में मेरा आग्रा यह है, कि आप प्लेन को बढ़ाने की बात करते हैं, लेकिन उस पर कोई भजट आपका है ही नहीं, आप भजट देने रही हैं, बिहार में जैसे पूर्णिया की बात हमारे मित्र ने भी की, लगातार मेरी बातीत, उस पर मैं आप से कुछ नहीं कोंगा, मेरा एक आग्रा है, कि पूर्णिया में जैसे आपने एरफोर्स है, एरफोर्स का है, वहाँ पर चैना का वार्ज होता था, वहाँ बहुत ही अंडरग्राउंड है, पी-म जाते हैं, वही रहते हैं, छोटा-छोटा प्लेन शुरू भ बना के, और जो जमीन यदि आपको कम हो रहा है, तो ततकाल भाग में उसको अधिगरहन करें, ट्रीमनल बना करके आप एरफोर्स पर आप पूर्णिया एरपोर्ट को चालू करें, दूसरा चीज, पटना इंटरनेशनल एरपोर्ट की बात लगातार उठ रही है, दस सालों से लगवक साथ सालों से पटना एरपोर्ट बनने, कौन बना रहा है, कौन कमपनी बना रहा है, कब तक वो पूरा होगा या नहीं होगा, दर्भंगा की भी यही स्थिती है, दर्भंगा हम सबसे जादे रवेन्यू देते हैं, लेकिन दर्भंगा में अभी तक, अटल विया का रहा है, पूर्णिया में एक पूर्निया एर फोर्स ट्रेनिंग सेंटर जो बत्तों के लिए हमारा आगरा आपसे एक दिमांड है मेरा, कि आप इसको करें, क्या सरकार दिवालिया कोई एर क्राफ जो है, उसके लिए कोई रवास्ता कर रहे है और जो इंडिगो है या कोई अशिट प्लेन है प्लिस आप यू स्टार्ट यू स्टार्ट प्लिस बरियादी कुरिये आप बुले अब स्टूर को मदी प्लिकुरिये सबान आएक रवर गले झाल झाल